हेलो दोस्तों, आप सभी से वक्त बात करेंगे यहाँ पर Nayika IPO के बारे में। दोस्तों यहाँ पर हम कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें डिस्कस करेंगे इस आईपीओ से जुड़ी हुई है। आप देखिए यहाँ पर इसकी लिस्टिंग जब होगी दोस्तों, उसका टाइम पीरियड क्या रहेगा और लिस्टिंग के वक्त क्या करना चाहिए। देखिए प्रीमियम पर लिस्टिंग तो हंड्रेड एंड वन परसेंट होने वाली, बट यहाँ पर डिसीजन कैसे लेना चाहिए। देखिए यहाँ पर हम पारस आईपीओ की बात करें तो यहाँ पर लिस्टिंग के बाद भी वो परफॉर्म किया, वैसे ही दोस्तों यहाँ पर Nayika IPO भी परफॉर्म करेगा क्या, वो भी हमें देखना पड़ेगा और सभी चीज़ें देखकर ही दोस्तों हम समझ सकते हैं। यहाँ पर लिस्टिंग गेन निकाल लेना चाहिए क्या, ये भी आपका जो क्वेश्चन था उसका भी आंसर मैं आपको दे दूंगा। यहाँ पर देखिए Nayika IPO की बात करें तो इसमें दोस्तों यहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें नजर आती है आपको। यहाँ पर इसके बिजनेस के बारे में ये सब तो पता ही होगा, क्यों तो आपने यहाँ पर अप्लाई किया हो तो सबको डिटेल देखकर ही अप्लाई किया होगा। ब्यूटी से और पर्सनल केयर से जुड़े हुए इसके यहाँ पर प्रोडक्ट है। ऑनलाइन यहाँ पर इनके स्टोर्स अवेलेबल है, बोल तो यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म है इनका अवेलेबल है। और आपको बता दूं दोस्तों, जैसे कि कंपनी की जो असेट क्वालिटी देखे, जैसे कि यहाँ पर फाइनेंशियल में भी देखे या कंपनी के पास जो वेल्थ है खुद की, जो गुडविल के बारे में तो नज़र आ जाती है कैसे है। तो यहाँ पर देखिए टोटल असेट की बात करें तो कंपनी के असेट दोस्तों कंटिन्यू 2019 ये जो क्वार्टरली बेस पर या ईयरली बेस पर भी आप देखें, खास कर कर मुझे लगता है कि कंपनी यहाँ पर असेट में क्वालिटी मेंटेन कर कर चल रही है। और दोस्तों प्रॉफिट आफ्टर द टैक्स की बात करें तो कंपनी पूरी तरीके से लॉस में थी। यहाँ पर आप देखिए 2019 में यहाँ पर आप देखना कितना था, 245 करोड़ का यहाँ पर पूरी तरीके से क्या था दोस्तों, लॉस था। बाद में से यहाँ पर 160 करोड़ का लॉस था। बाद में से देखिए 600 करोड़ का यहाँ पर 619 करोड़ का प्रॉफिट बाद में लॉस हुआ। और अभी फिलहाल देखिए कंपनी प्रॉफिट में है। तो मुझे एक बात आपको बतानी ज़रूरी है, क्या फिलहाल दोस्तों लिस्टिंग गेन लेकर ही बाद में बात जो है वो सोच सकते हैं, मुझे ये लग रहा है, क्योंकि कंपनी यहाँ पर है वैल्यूबल, बट थोड़ा यहाँ पर हम लॉन्ग टर्म के लिए बाद में सोचना चाहिए। अभी से उसके बारे में हमने डिटेल देखना नहीं चाहिए दोस्तों, खास कर कर। अभी देखिए अलॉटमेंट का स्टेटस कैसे देखना चाहिए, लिंक इन टाइम इस वेबसाइट पर जाकर दोस्तों आप पैन कार्ड से, एप्लीकेशन आईडी से, यहाँ पर जो एप्लीकेशन का नंबर होता है वो, या डीपी क्लाइंट आईडी जो होती है उससे यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है जो कैटेगरीज है उसके बारे में यहाँ पर आप, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर देख लीजिए पूरी तरीके से जो यहाँ पर जो कंपनियों के नाम होते हैं लिस्टिंग से जुड़े हुए, अभी Nayika का यहाँ पर नाम आ जाएगा, बाद में से आप यहाँ पर देख सकते हैं सेलेक्ट करने के बाद। ये पारस के बारे में यहाँ पर हो चुकी है उसकी लिस्टिंग और यहाँ पर उससे जुड़ा हुआ यहाँ पर ये नाम अवेलेबल है। उसके बाद में यहाँ पर आप देखिए जो कल की बात करें तो कल आपको यहाँ पर Nayika IPO का नाम देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप पैन कार्ड का भी यूज़ कर कर दोस्तों ईजिली यहाँ पर अपना जो अलॉटमेंट स्टेटस है वो देख सकते हैं। यहाँ पर आपको बता दूँ कि इसकी जो यहाँ पर हम बात करें ग्रीन प्रीमियम की, ग्रीन मार्केट प्रीमियम की बात करें जो दोस्तों वो अच्छी है और यहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से आपको यहाँ पर रिटर्न भी मिलेगा। तो आप यहाँ पर जो लिस्टिंग गेन है उसको निकाल कर ज़बरदस्त तरीके से आप दोस्तों डिसीजन ले लेना, क्योंकि मुझे यही बात इसमें कंपनी में नज़र आ रही है। और यहाँ पर कंपनी का बिजनेस यहाँ पर पिछली बार देखे तो आपको बता दूँ जो ऐसे बहुत से स्टॉक आते हैं, लिस्ट होते हैं, तो उनकी हिस्ट्री देखना, लिस्टिंग गेन लेकर बहुत से लोग निकलते हैं, वो सही डिसीजन भी होता है दोस्तों। क्योंकि देखिए कंपनी वैल्यूबल हो तो उसमें कंटिन्यू करना चाहिए और थोड़ा हम रुक कर उसको डिसीजन ले सके, क्यों? क्योंकि हमें थोड़ा यहाँ पर पूरा कॉन्फिडेंस नहीं है उस कंपनी पर, तो यहाँ पर सोचना पड़ेगा उसके बारे में और उसके बाद ही हम यहाँ पर डिसीजन ले पाएंगे। क्योंकि देखिए डिटेल और यहाँ पर कंपनी के एक दो रिजल्ट देखते नहीं तब तक हम समझ नहीं पाएंगे ना कि कंपनी कैसी है, और वो देखकर ही आप यहाँ पर डिसीजन ले लेना पूरी तरीके से। लॉन्ग टर्म बोले तो हम यहाँ पर चार पाँच साल, तीन साल ऐसा यहाँ पर निवेश करने वाले हैं, तो डिटेल देखना जरूरी है। तो I hope मुझे लगता है कि आप डिटेल समझ रहे हैं दोस्तों, क्या मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, आप यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। और यहाँ पर सब्सक्रिप्शन देखेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से हुआ है दोस्तों। यहाँ पर अलॉटमेंट भी, जैसे कि हम रिटेल investor की बात करें तो उनका तो ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्मेंस रहा। और यहाँ पर आपको बता दूँ इसी वजह से जो यहाँ पर सब्सक्रिप्शन तेज़ी से होता है। और यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा जो लोग इतना ज़बरदस्त तरीके से अप्लाई करते हैं उस वजह से क्या होता है, स्टॉक की जो यहाँ पर आईपीओ की जो वैल्यू होती है वो बढ़ती रहती है। अभी डिमांड जितनी ज़्यादा रहेगी तो उसकी प्राइस बढ़ेगी ना, उसी तरीके से यहाँ पर लिस्टिंग गेन का जो फ़ायदा है डिमांड की वजह से ही है। आप यहाँ पर देख लेना, आपको यहाँ पर अच्छे तरीके से प्रीमियम पर लिस्टिंग इसकी देखने को मिलेगी। Thank you so much.